नमस्ते दोस्तों, कैसे आप सब? आप सभी का स्वागत है Swatis Family Kitchen में। तो आज की रेसिपी शुरू करते हैं। तो आज की रेसिपी है टमाटर की चटनी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे आधा किलो से थोड़े से ज़्यादा यहाँ पे टमाटर लिए हैं। तो उसके ऊपर का ये पार्ट निकाल लेंगे, यहाँ इससे हमें कोई ज़रूरत नहीं है, और उसके बारीक पीसेस कर लेंगे। टमाटर को मैंने पहले ही अच्छे से वॉश कर लिया था और इसके अब हम बारीक पीस कर लेंगे। और इसके लिए मैंने कढ़ाई में तीन से चार चम्मच यहाँ पे ऑयल डाला है। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें वन पिंच के करीब हींग डाला है और एक चम्मच ये राई। राई अच्छे से चटक जाए तो इसके ऊपर मैंने ये लहसुन डाला है बारीक कट करके। आप यहाँ पे लहसुन का पेस्ट का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ऐसे बारीक कट करेंगे तो लहसुन अच्छा दिखता है इस चटनी में। और कुछ कड़ी पत्ता और टेस्ट के अनुसार नमक और वन फोर चम्मच यहाँ पे हल्दी ली है और एक कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, इसके लिए मैंने यहाँ पे दो चम्मच डाली है। नमक और लाल मिर्च पाउडर आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसमें भुने हुए जीरे का पाउडर डाला है मैंने एक चम्मच और एक चम्मच ही धनिया पाउडर। और अब हम इसमें जो हमने टमाटर को कट करके रखा था वो डाल देंगे। इस चटनी को आप एक बार ज़रूर बनाइए, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे आप पराठे के साथ या रोटी के साथ भी खा सकते हैं, चावल के साथ भी अच्छी लगेगी। तो इसे आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए। और इसमें गुड़ डालिए, गुड़ डालने से इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो खट्टी मीठी तीखी ऐसी चटनी बन जाती है, चटपटी सी। तो इसको अब हम ढक देंगे और इसे पकाएंगे। इसे स्लो फ्लेम पर हमें पाँच से छः मिनट के लिए पकाना है और बीच में ऐसे चलाते रहेंगे ताकि अच्छे से मैश हो जाए। इसे और अब थोड़ी देर के लिए हम ढक देंगे। तो देखिए पूरे सात मिनट हो गए हैं और हमारी चटनी यहाँ पे बनकर तैयार है। अच्छे से टमाटर भी यहाँ पे गल चुके हैं और चटनी का कलर देखिए आप। अब हम इसमें ढेर सारा हरा धनिया डालेंगे और इसमें अब हम आधा चम्मच के करीब ये गरम मसाला डालेंगे। तो यहाँ पे गैस की फ्लेम को अब ऑफ कर देंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे। आप सभी से मेरा एक निवेदन है, अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन को भी क्लिक कर दीजिए ताकि आगे आने वाली हर रेसिपी आपको मिल सके। तो देखिए सब्जी का टेक्सचर देख सकते हैं आप और कलर कितना बढ़िया आ गया है। तो यहाँ पे हमारी चटनी बनकर तैयार है। तो आप इस चटनी को एक बार ज़रूर बनाइए और आपके अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो देखिए चटनी का कलर और टेक्सचर देख सकते हैं आप, बिल्कुल ही बढ़िया चटनी बन गई है। तो चलिए मिलते हैं अगले रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।